Hello everyone, welcome back to our channel Gyanlab once again. So बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है, जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि फाइनली इंजीनियरिंग के कैपरॉन प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है, मतलब Registration स्टार्ट होने वाला है, मतलब हलचल चालू हो गई है। सर इंजीनियरिंग का चालू हो गया, फार्मेसी का क्या हुआ सर? सर एग्रीकल्चर का क्या हुआ? तो अगर आप लोग इस वीडियो को फॉलो कर रहे हो, मतलब बहुत सारे जो मैंने सीरीज चालू किया उसको फॉलो कर रहे हो, तो एग्रीकल्चर का सीरीज पहले से ही चालू हो चुका है सर। एग्रीकल्चर का रजिस्ट्रेशन, सब कुछ डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए, सब कुछ ऑलरेडी डिक्लेयर हो चुका है। तो आप लोग यहाँ पर एग्रीकल्चर की वेबसाइट पे जाके सब कुछ देख सकते हो। वैसे ही अभी तक अपनी जो बीटेक की और फार्मेसी की वेबसाइट थी वो चालू ही नहीं हो रही थी, 404 एरर दिखा रहा था। अभी जैसे आप लोग यहाँ पर बीटेक वी में क्लिक करोगे तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जो अपनी ये पुरानी वाली वेबसाइट है, ये डायरेक्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर आपको सब कुछ लिख के दे दिया है, सब कुछ कब चालू होगा, कैसे करना है, क्या करना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या होगा, सब कुछ आपको मैं डिटेल में एक वीडियो देने वाला हूँ, तो बिल्कुल टेंशन लेने वाली बात नहीं है। मैं आपको खाली ऊपर ऊपर का डेटा बता दूं कि कौन से कौन से तारीख में होने वाला है। तो सबसे पहले आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा, कब से कब, 24 से लेके 6 तारीख तक, 6 बोल रहा हूँ सॉरी 3 तारीख तक। अभी एक और प्रॉब्लम है सर, सर क्या प्रॉब्लम है, अभी क्या प्रॉब्लम आ गया? यहाँ पर देखो ये छोटा सा स्टार दिख रहा है, स्टार स्टार, इसका मतलब ये डेट एक्सटेंड हो सकती है और हर साल ये डेट एक्सटेंड हुई है एक या दो दिन, लेकिन इसके भरोसे पे नहीं चलना है। तो 24 मतलब कल से या फिर आज ही से, आज से ही हो गया, तो भैया आज ही से Registration स्टार्ट हो चुका है। कैसे रजिस्टर करना है, क्या क्या फॉर्म अपलोड करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, सब कुछ मैं डिटेल में एक वीडियो बनाने वाला हूँ, तो उसके लिए वेट करना। कल मॉर्निंग तक या फिर इवनिंग तक आपको वीडियो मिल जाएगी। और अभी रजिस्ट्रेशन करना मत, रुक जाओ थोड़ा सा, एक दो दिन रुक जाओ। 24 आज चालू होने दो वेबसाइट, थोड़ा सा स्टार्ट होने दो, कुछ भी एरर होगा तो वो क्लियर हो जाएगा। कल का भी सुबह मत करना, शाम को करना, जब वीडियो आ जाएगी उसके बाद देख देख के आराम से उसको फिलअप करना। याद रखना रजिस्ट्रेशन करते टाइम अब कोई गलती नहीं होनी चाहिए। अगर अब आप लोगों ने कोई भी गलती की तो वो ठीक नहीं हो सकती, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा ध्यान से, एकदम ध्यान से फॉर्म को फिल करना है, सारी इंफॉर्मेशन को 10 बार चेक करना है, लास्ट में जाके सबमिट करना है, ठीक है। एक लास्ट में विंडो खुलती है, करेक्शन विंडो, लेकिन उसके भरोसे अपने को नहीं बैठना है। पहले स्टार्टिंग से अपन सारी इन्फॉर्मेशन करेक्ट भरेंगे, जो भी इन्फॉर्मेशन अपने पास अवेलेबल है। तो वीडियो के लिए रुके रहना, ये पूरा शेड्यूल मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, 2 मिनट में सुन लो। तो सबसे पहले क्या होगा, आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा। कहाँ पर होगा, इसी वेबसाइट पर होगा जो मैंने आपको पहले दिखाई। यहाँ पर ही आपको दे दिया, यहाँ पर डेट 24 से 3 तारीख तक, ऊपर स्टार मार्क दे दिया है, तो थोड़ा सा डेट एक्सटेंड हो सकता है। उसके बाद में document verification and confirmation application, तो आपको एफसी सेंटर में, नज़दीकी एफसी सेंटर में जाके आपको डॉक्यूमेंट भी वेरीफाई कराने हैं, वो भी सेम डेट पे। आप लोग जब रजिस्ट्रेशन कर दोगे, सब कुछ कर दोगे, उसके बाद में आपको वो सबमिट वाला फॉर्म और बाकी डॉक्यूमेंट जाके आपको किसी एफसी सेंटर में दिखाने हैं, वेरीफाई करवाने हैं। अगर वहां से वेरीफाई हो गया, वैसे हो जाता है, तो उसके बाद में क्या करना है सर, उसके बाद में कुछ नहीं करना है। उसके बाद में आप लोग आगे जाके क्या कर सकते हो, आगे जाके प्रॉपरली कैपराउंड का फॉर्म भर सकते हो। अभी यहाँ पर सुनो, वेरिफिकेशन के लिए आपके दो प्रोसेस दिए, एक है आपका such candidate shall fill online application form and scan original documents and upload the required documents from any computer smartphone connected to the internet anywhere. ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग क्या करोगे, सारे डॉक्यूमेंट स्कैन करके जो भी आपके पास पीडीएफ है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स है सब रख के आप लोग क्या करोगे, अपलोड कर दोगे। Second, such candidate need not to visit e scrutiny, जो भी इसको अपन प्रोनाउंसिएशन करते हैं, centre for the verification and confirmation of the application form. His or her application document shall be verified and confirm by the e centre through e security, जो भी है सिंसियरिटी मोड। ठीक है, during this process if no error is found, the status verification confirmation of application form shall be available in candidate login along with the receipt acknowledgement. तो भाई यहाँ पर आप लोग दो तरीके से कर सकते हो, जहां तक मैं पढ़ पा रहा हूँ। एक है अपना ऑनलाइन वेरिफिकेशन जो पिछले साल से चालू किया था, और एक है आप लोग जाके फिजिकल वेरिफिकेशन कराते हो। फिजिकल मतलब आप लोग किसी कॉलेज में जा रहे हो जो एफसी सेंटर है, वहां पर जाके अपने डॉक्यूमेंट्स दिखा रहे हो, सामने टीचर बैठी होगी, वो सारा आपका प्रोसेस करके देगी। सेकंड, आप लोग ऑनलाइन जाके करा सकते हो। ऑनलाइन मतलब आप लोग जो लैपटॉप में है उसी से आप लोग ई वेरिफिकेशन भी करा सकते हो, घर पे बैठे बैठे, आपका कहीं जाने की जरूरत आपको नहीं है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि गो फॉर फिजिकल, ये फिजिकल क्या बोलते हैं, फिजिकल मोड, ठीक है, ताकि आप लोग को थोड़ा सा आइडिया मिले। मैं प्रीफर करूंगा, अगर मैं आपकी जगह पे होता, मैं प्रीफर करूंगा अगर मेरे नज़दीक में कोई कॉलेज है या फिर थोड़ा दूर भी रहेगा तो भी मैं वहां पर जाके क्या कर सकता हूँ, वेरिफिकेशन करा सकता हूँ। तो फिजिकल सेंटर में आप जाने की कोशिश करना, नहीं जा पाए तो आप लोग ऑनलाइन भी कर सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ पर सब कुछ लिख के दिया है, कैपराउंड आएगा, जैसे आपका ये वेरिफिकेशन होगा उसके बाद में क्या होगा, आपका लगेगा मेरिट लिस्ट। मेरिट लिस्ट लगने के बाद क्या होगा सर, मेरिट लिस्ट लगने के बाद आपका आएगा provisional merit list, final merit list, फिर उसके बाद में आपका कैपराउंड प्रोसेस चालू होगा। तो कैपराउंड का इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नहीं दिया है, आप लोग वो देख सकते हो। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी है, प्लीज इसको ध्यान से पढ़ लेना। ये पीडीएफ मैं आपको telegram group पे भेज दूंगा, इसमें सब कुछ लिख के दिया है कि क्या क्या करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगेंगे। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, रिसिप्ट है तो भी चलेगा क्या, आपको नॉन क्रिमिनल कब तक का चाहिए, वैलिड कब तक का चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट कब का चाहिए, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट के बारे में आपको कब तक का वो सर्टिफिकेट होना चाहिए, डेट होनी चाहिए, सब कुछ वहाँ पर आप लोग को एक एक पॉइंट, एक एक पॉइंट बहुत प्यार से लिख के आपको दिया है, ठीक है। सारे कैटेगरी का जितने भी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आपको इशू होंगे सब ये सात से आठ पॉइंट पे आपके क्लियर हो जाएंगे। इजी, पक्का। चलो तो यहाँ पर इस वीडियो को करते समाप्त। फिर से मैं बता दूं, पहले होगा online registration. Online registration form submit करने के बाद आपका होगा वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन दो तरीके से कर सकते हो, एक ऑनलाइन तरीके से और एक ऑफलाइन तरीके से। ऑफलाइन मतलब किसी कॉलेज में जाके फिर वेरिफिकेशन कराना, ऑनलाइन मतलब सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देना, फिर ऑनलाइन वेरीफाई करवा देना है, ठीक है। और कैसे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है सब कुछ मैं आपको डिटेल में एक वीडियो बना के दूंगा, कल तक वो वीडियो आपको मिल जाएगी। तो I hope so आपकी हेल्प हो जाएगी। ये प्यार से डॉक्यूमेंट पढ़ लेना, ये डॉक्यूमेंट भी आपके इसी वेबसाइट पे दिया हुआ है। यहाँ पर देखो ये सब कुछ लिख के दिया है, ये छोटे छोटे में लिख के दिया है, यहाँ पर आप लोग आके डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप लोग पूरा देख सकते हो इवेंट। नीचे यहाँ पर नोटिस पे आओ, ये यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपका ये वर्ड फाइल ओपन हो जाएगा, यहाँ पर सब कुछ लिख के दिया है, एलिजिबिलिटी क्या है, etcetera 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 etcetera. Pharmacy वालों का भी बहुत जल्दी चालू हो जाएगा, एक बार मैं देख लेता हूँ चालू हुआ है कि नहीं हुआ है। तो बी फार्मेसी क्लिक करो, देखते हैं नहीं हुआ चालू, ठीक है। तो बी फार्मेसी का भी जैसे होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। समझ में आ गई बात? फिर भी अगर कुछ डाउट होगा तो कमेंट करके बता देना। मिलते हैं next time, bye everyone, take care. इस सीरीज से जुड़े रहो, सारा आपका एडमिशन प्रोसेस का जो भी काम है वो सब कुछ मैं आपको अपडेट देता रहूंगा। लास्ट डेट क्या है सब कुछ मैं आपको बताते रहूंगा। खाली आपको एक बात ध्यान में रखनी है, कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन नहीं भरनी है, डोंट शेयर और आईडी पासवर्ड किसी के साथ भी। और जब कॉलेज की लिस्ट भरोगे ना, तो कॉलेज की लिस्ट भरने के बाद हज़ार बार सोचना सबमिट करने से पहले, पूरा वेरीफाई कर लेना, चेक कर लेना कि यही है कॉलेज बराबर मैंने भरा है कि नहीं भरा है। लिस्ट बना लो, अभी भी टाइम है, फटाफट कर लो। मिलते हैं next time, bye everyone, bye bye.